हेलो फोडिस फ्रेंड्स मैं सब फिरोश्यक सबस किचन में आप सब का स्वागत है मैं बना रही हूँ अद्रक वाली चाय बरसा शुरू होते ही होट डिंक्स की दिमान बढ़ जाती है अगर बात हो चाय की तो इस मौसम में अद्रक वाली चाय को ज्यादा पसंद किया जाता ह अद्रक वाली चाय ना किवल चाय के स्वात को बढ़ाती है बलकि ये सेहत के लिए भी काफी फाइदे मंद है तो आईए इस बरसात के मौसम में बनाते हैं अद्रक वाली चाय अद्रक वाली चाय बनाने के लिए हमें चाहिए दो कप मिल्क अगर मेजेमेंट से दिखा अद्रक को छेल कर कुछल दीजे गैस पर चाय बनाना वाला बरतन रखें और बरतन में मिल्क डाल दीजे मिल्क को हमें पकाना है उबालाने तक मिल्क को पहले उबाल लेने से चाय में कच्छे मिल्क के स्मेल नहीं आती है जिसे के चाई का टेस्ट खराब भी नहीं होता है तो इसलिए पहले मिल्क को उबाल लीजिए जब मिल्क में उबाला जाए तो पानी डाल दें और साथ ही आड़ करें अद्रक अद्रक को चम्मस से चलाते वे मिला लीजिए अब आड़ करें चाई पती और चीनी चाई को पका लीजिए धीमी आज पर 7-8 मिनट के लिए मिल का कलर जब पूरी इतना से ब्राउन हो जाए तो गैस को बन कर दीजिए चाई का कलर डिपेंड करता है चाई पती की क्वैलिटी पर चाई पती चाई कोई भी हो अद्रक चाई की टेस्ट को और भी मज़ेदार बनाता है और साथ ये हल्दी भी है कफ अगरे से निजात दिलाता है मुंबई में हो रही है तेज बारिश और ऐसे में तयार है मेरी अद्रक वाली चाई इसे सब करने के लिए आप अपनी पसंद की कप कुलहड या फिर कटिंग चाई का ग्लास ले लीजे जो भी आपके पस अवेलेबल हो कप ये जिसके से भी कप में आप चाई पीते हो चाई को छनी से चानते हुए इसे कप में डाले और चुसकी लेते हुए एंजॉय करें बारिश अधरक वाली चाई के साथ I hope for this friends आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई है तो comment box में जरूर पताएं वीडियो को like करें वीडियो को share करें मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले और साथी बैल आइकन पर भी क्लिक कीजें जिसके वज़े से आपको मेरे आने वले हन्य वीडियो की जानकरी नोटिफिकेशन दारा मिलती रहेगी थैंक यू सो मच पर वाचिक माई वीडियो मिलते हैं अगले वीडियो पर बाई